बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्राहिम असलामलेकूम आज हम बनाते हैं स्वीट स्मोसा या सुजी के लड्डू गुजिया देखें बहुत ही सॉफ्ट और क्रिस्पी डोह है इसके लेयर्ज में हैं अब जरूर ट्राइ कीजिएगा देखें कितने अच्छी लेयर्ज हैं इसके चलें शुरू करते हैं यह हमारे पास 200 ग्राम मैदा है यह चाचा में हमने चावल काटा लिया है चाचा में हमने घी लिया है और थोड़ा सा नमागा और लोब वाटर के साथ हम इसके डोह त्यार करेंगे आप चाहें तो इसे हाथ से भी गून सकते हैं एक सॉफ्ट डोह त्यार करनी है हमने बहुत हाड नहीं होनी चाहिए पहले हम तक्रीबन दो चमच घी के वह शामिल करेंगे हाफ टी स्पून इसमें हम नमाग का शामिल करेंगे और जो हमने थोड़ा सा गरम पानी लिया है उससे से गूंग लेंगे इसकी डोर नरम रखनी है ज्यादा हाड नहीं बनानी डोर हमारी त्यार हो चुकी है अच्छा नरम सा हमने आटा त्यार किया है यह हमारे पास चाचमच हमने चावल काटा लिया है उसको चाचमच घी में मिक्स कर लेते हैं इस डोर के हम छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे अब हम इन पेड़ों को बेल लेते हैं अब यह जो हमने एक रोटी बेल के रखी है इसके उपर यह चावल का अटा और घी यह हम थोड़ा थोड़ा लगाए यह थोड़ा है गी लगाने के बाग इसके ओपर हम दूसरी रोटी की तया राक देंगे और इसी तरह से हमने सारी तया तया करनी हैं सारी तया करनी है करके इसको हम दूबरा बेल लेंगे और इसके ओपर भी गी और चावल का तल का देंगे इसका रोल बना के हम तकरीब बन दो से तीन घंडे के लिए फ्रीज में रखेंगे यह हमारे पर नट्स हैं इनमें काजू अखरोट और बदाम यह हमने लिए हैं इनको हम चॉपर में चॉप कर लेंगे आप चाहें तो और नट्स भी इस पर शामल कर सकते हैं यह हमने ड्राइ कोकोनेट लिया है इसको हम क्रश कर लेंगे यह एक पैन में हमने फाइफ टेबल स्पून गी देसी गी लिया है आप चाहें तो इसे बटर में भी बना सकते हैं एक प्याली सूजी की हमने लिए हैं वह इसमें शामल कर देते हैं और इससे लाइट ब्रॉन होने तक भूनेंगे हैं इसमें गी हमने ज्यादा इसमाल नहीं करना ये देखें कि त्याची से लाइट ब्रॉन हो गी है अब हम चुला बंद कर देंगे और ये जो नट्स हमने चॉप करके रखे हैं ये शामिल कर देंगे ये हमरे पास हाफ ब्याली चीनी है ये हम शामिल करेंगे अगर ज्यादा मीठा पसंद करते हैं और बीस में थोड़ी से मिला देंगे इसके अंदर साबत सौंफ भी शामिल की जाती है हमारे बच्चों को चुंकर उसका जाइका अच्छा नहीं लगता इसलिए हम शामिल नहीं कर रहे आप इसमें साबत सौंफ और थोड़ा सा लाची पॉर्डर वह दूर शामिल कर लेजिएगा डो हमारी काफी अच्छी सी त्यार हो गई है इसको हम बेल लेते हैं एक बड़ी रोटी त्यार कर लेंगे यह देखे इस तरह से अब कोई भी गोल फाम लेएके मेडियम साइज की इसमें से हम छटी छटी डोटी निकाल लेंगे कर दो से मारी कर लेजिए एक लोटी अच्छी साइज कपके लेंगे बाकी डो हमारी बची है इसको फिर बेल के हम इसमें से मजीद और रोटियां बना लेते हैं अब इस तरह से हम इसके फिलिंग कर लेंगे यह जो सूजी हमने भून के रखी है इसको इस तरह दरम्यान में रखके इसके किनारों पर हम पानी लगा के फिर इसे बंद करेंगे इसे बंद करने से यह नहीं जुड़ेगी पानी लगा के फिर हम इसे बंद करेंगे यह दो शेप से भी त्यार की जाती है आप चाहें तो यह वाली शेप बना ले यह आप चाहें तो इसकी दूसरी शेप भी त्यार कर ले वह भी हम आपको बताते हैं आप इसे कंटे के साथ भी इसके किनारे जोर सकते हैं इस तरह से इस तरह से हम अपने तमाम लेडू त्यार कर लेंगे इंडिया में यह गुजिया के नाम से जानी जाते हैं इस सारे त्यार कर लेने के बाद इन्हें हम डीप फ्राइ करेंगे हीट बहुत ज्यादा नहीं रखिएगा और नहीं अंदर से कच्छे रहेंगे इसकी चूंके हमने लेयर्स त्यार की है इसलिए यह अंदर तक क्लियर्स को पकना चाहिए हलकी आँच पर आपी से फ्राइ कीजिएगा यह देखे इतने लाइट ब्रॉन हमने करने हैं अब ट्राइ कीजिएगा आई होप आपको बहुत अच्छे लगेंगे मेरे चैनल को सबस्क्राइब भी कीजिए और शेयर भी थैंक यू फर वाचिंग